Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the ScoreShala. ScoreShala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सबका स्वागत है। जैसे कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर एट क्लास की टेक्स्ट बुक को स्टडी कर रहे हैं और आज की वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करें तो बेसिकली आज के वीडियो लेक्चर्स में chapter number 15 introduction to graph के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, इस चैप्टर्स के अंदर हम ग्राफ के बारे में डिस्कस करेंगे, प्लस इसके types of graph के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमें यहाँ पर यह समझना पड़ेगा ग्राफ का यूज कहाँ पर होता है और ग्राफ की जरूरत किस लिए पड़ी, ये सारी चीजें हमें समझने की जरूरत है। देखिए, इससे भी पहले हमें यहाँ पर डाटा के बारे में समझेंगे। वैसे डाटा के बारे में बात करूँ यहाँ पर तो क्लास सेवन और क्लास सिक्स के अंदर आप समझ चुके होंगे, लेकिन एक बार थोड़ा सा रिवीजन करते हैं कि डाटा क्या होता है, क्योंकि डाटा के डिपेंडेंट से पे ही हमारे पास क्या है, ग्राफ डिपेंड करता है। अब देखिए, बात करते हैं सबसे पहले हम डाटा के बारे में कि डाटा क्या चीज होती है। देखिए, आपके पास डाटा होता है कलेक्शंस ऑफ यहाँ पर मैसेज, या फिर मैं बात करूँ यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन। देखिए, इसको शॉर्ट लैंग्वेज में बात करूँ या फिर एक छोटे से एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊं। देखिए, आप कोई स्कूल में स्टडी कर रहे हैं, उस स्कूल के अंदर आपके पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स स्टडी करते हैं। यस, बहुत सारे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स स्टडी करते हैं। तो उस नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के अंदर अलग-अलग तरीका क्या होता है, डाटा होता है। जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर उनके अलग-अलग नेम होते हैं, उनके अलग-अलग सब्जेक्ट्स के अंदर अलग-अलग मार्किंग होती है। तो बेसिकली बात करें वो सभी मार्किंग को यदि मैं इकट्ठा करता हूँ तो वो हमारे लिए क्या करता है, कलेक्शन ऑफ डाटा कहलाता है। अब ये कलेक्शन ऑफ डाटा क्या होता है, एक इन्फॉर्मेशन होती है। अब देखिए, ग्राफ की नीड क्यों बढ़ी, क्या जरूरत है, इस सभी के बारे में हम समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए, हमारे पास क्या होता है, बहुत सारा कलेक्शन ऑफ डाटा होता है। उस कलेक्शन ऑफ डाटा को यदि मैं इंडिविजुअली ये यहाँ स्टडी करने जाऊं तो मेरे पास जो टाइम होता है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा, और यदि मैं डाटा को समझने जाऊं तो मेरे पास जो यहाँ पर डाटा को समझना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। यदि हम उसी डाटा को थोड़ा ईजी तरीके से समझना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ग्राफ का यूज करते हैं। तो देखिए कि आपके पास बहुत सारे कलेक्शंस ऑफ डाटा को या फिर कलेक्शंस ऑफ इंफॉर्मेशन को यदि आप ईजी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, ग्राफ का यूज करते हैं। तो देखिए, ग्राफ का पर्पस क्या है जरा समझते हैं यहाँ पर। The purpose of the graph is show numerical fact in visual. मतलब आपके पास कोई भी न्यूमेरिकल्स नंबर्स होते हैं या फिर मैं बात करूं आपके पास कोई भी मैसेज होता है, उसको यदि आप यहाँ पर विजुअल देखना चाहते हैं, मतलब आप यहाँ पर उसको किसी तरीके से शो करना चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं, ग्राफ को यूज करते हैं। इसके साथ साथ देखिए, they can be understood quickly, easy and clearly. देखिए, आपके पास कोई भी न्यूमेरिकल डाटा हो गया, बहुत सारा डाटा हो गया, उस डाटा को यदि आप क्विकली अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं या फिर बात करूं यहाँ पर क्लियरली तरीके से यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, ग्राफ का यूज करते हैं। जस्ट लाइक मैं एक छोटे से एग्जांपल के तौर पर समझाता हूँ। मेरे पास बहुत सारा डाटा है। जस्ट लाइक देखिए यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ पर 23, 24, यस, उसके बाद देखिए 21, देन 23, देन आपके पास 24 यूज किया मैंने, 25, देन आपके पास 26, देन आपके पास बात करूँ यहाँ पर 27, देन आपके पास बात करूँ 30, देन बात करूँ 31, एंड बात करें यहाँ पर 40, देन 30, 41, देन आपके पास 31, देन 32, देन बात करूँ 24, देन बात करूँ 23। इस तरह से मेरे पास क्या है, बहुत सारा लार्ज ऑफ डाटा है। यदि मैं इस लार्ज ऑफ डाटा के अंदर आपसे 3-4 क्वेश्चन पूछूं, जस्ट लाइक बात करूं यहाँ पर सबसे ज्यादा यहाँ पर यूज होने वाला डाटा कौन सा है या फिर सबसे ज्यादा यूज होने वाला नंबर कौन सा है, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर सबसे कम यूज होने वाले नंबर्स के बारे में बताइए, या फिर आप ऐसे नंबर्स के बारे में बताइए जो दोनों नंबर्स आपके पास जो क्वांटिटी के अंदर आपके पास क्या हो, इक्वल हो। देन आप क्या करेंगे, इस यूज ऑफ डाटा के अंदर क्या करेंगे, आप उसे सर्च करेंगे। देन सर्च करने के बाद आपके पास क्या करेगा, आपका रिजल्ट आएगा। यदि मैं इसी तरह इसी डाटा को एक यहाँ पर ग्राफिकली तरीके से रिप्रेजेंट करूं तो ये डाटा समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग करने के लिए हमारे पास, यस, इसको समझने के लिए या फिर बात करूं अंडरस्टैंडिंग के लिए हमारे लिए ईजी हो जाएगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर ग्राफ के अंदर क्या होता है, आपके जो कलेक्शंस ऑफ डाटा होता है, जस्ट लाइक मैं बात करूँ ये आपके पास डाटा अभी बहुत कम है, यदि मेरे पास यहाँ पर हंड्रेड टाइम्स डाटा होता देन आपके पास उस डाटा को समझने के लिए यदि मैं ग्राफ का यूज करता, एक छोटा सा ग्राफ बनाता यहाँ पर और उस डाटा को समझाता, तो आपके लिए ये डाटा समझने के लिए बहुत आसान होता। और उससे रिलेटेड यदि मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे स्टडी पूछता तो आप यहाँ पर बहुत ईजी तरीके से आंसर दे पाते। तो बेसिकली बात करें ग्राफ का यूज कहाँ पर है कि किसी भी डाटा को, यस, किसी भी डाटा को समझने के लिए, यस, क्विकली समझने के लिए या फिर उस डाटा को ईजी बनाने के लिए या क्लियरली तरीके से समझाने के लिए आप क्या करते हैं, ग्राफ को यूज करते हैं। यदि मैं इसी डाटा को यदि ऐसे ही समझाता तो आपके लिए एक थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है यहाँ पर, यस। और इसी डाटा को यदि मैं ग्राफ के तरीके से समझाता या फिर मैं कुछ इसी तरीके से रिप्रेजेंट करके समझाता तो आपके लिए वो क्या जाता, चीजें अंडरस्टैंडिंग करनी बहुत ज्यादा आसान हो जाती। इसलिए हम यहाँ पर ग्राफ का यूज करते हैं। अब देखिए डे टू डे लाइफ में मैं ग्राफ का यूज बताऊं तो देखिए ग्राफ का जो यूज है बहुत सारी जगह पर होता है। सबसे ईजी तरीके से यहाँ पर बताऊं आपको तो क्रिकेट देखना सबको पसंद है, यस। क्रिकेट के अंदर हमारे पास बहुत से अलग-अलग तरीके के ग्राफ होते हैं। यदि मैं आपको यहाँ पर क्या करूँ, एक क्रिकेट मैच चल रहा है, इंडिया वर्सेस किसी और के यहाँ पर कंट्री का मैच चल रहा है, उस कंट्री के मैच को आपको नहीं देखना है, मतलब वो जो मैच है उस डे का वो आपको मैच नहीं देखना। यदि मैं लास्ट वक्त पे आपको उस मैच के रिकॉर्डिंग का जो ग्राफ होता है वो आपको दिखा दूं तो आप बहुत ईजी तरीके से समझ पाएंगे कि उस समय उस पर्टिकुलर ओवर के अंदर क्या हुआ था। जस्ट लाइक छोटा सा एग्जांपल समझाता हूं यहाँ पर क्रिकेट मैच से रिलेटेड, यस, क्रिकेट मैच से रिलेटेड मैं एक छोटा सा एग्जांपल समझाता हूँ जिसके अंदर आपने ये वाला जो ग्राफ है वो बहुत अच्छे ढंग से देखा होगा। यस, बहुत बार ये ग्राफ आपके पास टीवी के अंदर शो होता है जिसके थ्रू आप यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से अंडरस्टूड कर सकते हैं कि उस पर्टिकुलर मैच में उस पर्टिकुलर ओवर के अंदर आपके पास क्या बना था। यस, जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर आपका जो ग्राफ होता है वो कुछ इस तरह से बने हुए होते हैं। यस, बात करें यहाँ पर, यस, ये ग्राफ आप सभी ने देखा होगा कभी ना कभी जब आपने यहाँ पे क्रिकेट मैच देखा होगा। तो बेसिकली बात करें ये मैं ये जो ग्राफ है ये आपको क्या शो करता है। यस, जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर जीरो से टेन, उसके बाद दिखते हैं टेन से ट्वेंटी, देन यहाँ पर बात करूँ ट्वेंटी से थर्टी, देन बात करूँ यहाँ पर थर्टी से फोर्टी, देन बात करूँ फोर्टी से फिफ्टी। यस, फिफ्टी ओवर का मैच है। यस, ये ग्राफ आपको क्या शो करता है कि एक पर्टिकुलर ओवर के अंदर, जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर टेन से ट्वेंटी के बीच में आपका जो यहाँ पर जो स्कोर रहा है, मतलब यहाँ पे जो सबसे रन बने हैं वो यहाँ पर सबसे ज्यादा बने हैं। इसके साथ साथ ये जो आपके पास जो, जो टू ऊपर जीरो लगा रखे हैं ये आपको क्या शो करता है कि इस पर्टिकुलर ओवर के अंदर आपके पास टू विकेट्स यहाँ पर लॉस हुए हैं।
यस, ये आपको क्या कर रहा है, इजी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करने का समझा रहा है। यस, इजी तरीके से आपको अंडरस्टैंडिंग करवा रहा है। यदि मैं इसको यहाँ पर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना देता या फिर मैं आपको एक न्यूमेरिकल डाटा देता, जस्ट लाइक मैं बात करता यहाँ पे कुछ इस तरह से, फर्स्ट ओवर के अंदर 4 रन, देन आपके पास सेकंड ओवर के अंदर 3 रन, देन आपके पास बात करूँ यहाँ पर थर्ड ओवर के अंदर 0, उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर फोर्थ ओवर के अंदर 10 रन, देन बात करूँ फिफ्थ ओवर के अंदर 20 रन, देन बात करूँ यहाँ पर सिक्स ओवर के अंदर, फिर बात करें यहाँ पर 5 run, then 7 run over के अंदर बात करूँ यहाँ पर 2 run, then five eight over के अंदर बात करूँ यहाँ पर 10 रन, देन बात करूँ यहाँ पर 9 ओवर के अंदर बात की जाए तो 3 रन। मैं कुछ इस तरह से आपको डाटा देता, फिर मैं आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछता कि किस ओवर, किस ओवर इंटरवल के अंदर आप ये बताइए कि आपके पास सबसे ज्यादा रन बने, या फिर मैं बात करूँ किस ओवर के अंदर सबसे ज्यादा रन बने, ये आप बता दीजिए। तो आपके लिए यहाँ पर जो सर्चिंग होता है, यस, ये जो आप यहाँ पर डाटा को सर्च करते हैं वो यहाँ पर थोड़ा क्या होता, डिफिकल्ट हो जाता। इसके बजाय यहाँ पर जब मैं आपको ग्राफ के अंदर ये चीज समझाता तो आपके लिए क्या होती, बहुत ज्यादा ईजी हो जाती और आप यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से समझ में आता कि हाँ इस पर्टिकुलर ओवर के अंदर आपके पास क्या हो रहा है, यहाँ पर सबसे ज्यादा रन बने हैं, प्लस इस पर्टिकुलर ओवर के अंदर आपके पास क्या हो रहा है, 2 विकेट्स का लॉस हुआ है। क्लियर? तो बेसिकली बात करें, ग्राफ आपको क्या करता है, किसी भी तरीके के डाटा को, यस, किसी भी तरीके का डाटा हो सकता है आपके पास यहाँ पर, उसको इजी तरीके से अंडरस्टैंडिंग कराने का काम करता है। आई थिंक क्लियर समझ आ रहा होगा क्या कर रहा है यहाँ। ओके, तो ग्राफ का यूज आप समझ चुके होंगे कि ग्राफ का यूज कहाँ है। यस, इसका इजी तरीके से रिप्रेजेंट करने का है। अब हम समझेंगे कि ग्राफ के टाइप्स कौन-कौन से हैं, क्योंकि ग्राफ के हमने बारे में हम समझने से पहले हम ग्राफ के बारे में टाइप को समझते हैं कि टाइप्स कितने टाइप्स के हो सकते हैं, कहाँ कहाँ पे किस किस टाइप का यूज किया जाता है। देखिए सबसे पहले मैं बात करूँ यहाँ पर, सबसे पहला है हमारे पास बार ग्राफ के बारे में। देखिए बार ग्राफ क्या होता है, देखिए आपके पास जो ग्राफ होता है, यस, आपके पास जो यहाँ पर रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है, यहाँ पर आपके पास इस तरह के एक रेक्टेंगल जो आपके पास ग्राफ होते हैं, यस, रेक्टेंगल जो आपके पास यहाँ पर बनते हैं, यहाँ पर ग्राफ, उसके हम क्या बोलते हैं, बार ग्राफ बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए, a bar graph is used to show comparison. Yes, यहाँ पे क्या करते हैं, कंपैरिजन अमंग द कैटेगरीज, मतलब आप कभी भी किसी भी दो चीजों के बारे में कंपैरिजन कर रहे हो तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, बार ग्राफ का यूज करते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर सिंपल से एग्जांपल दूं, जब आप यहाँ पर मैच देखते होंगे, यस, क्रिकेट मैच की ही बात करते हैं क्योंकि वहां पर आपने बहुत सारे Graphs देखे हैं, प्लस यहाँ पर आप सभी लोग क्रिकेट को देखते ही होंगे, यस, कभी ना कभी आपने क्रिकेट देखा ही होगा, तो वहां पर इन सभी ग्राफ को कभी ना कभी देखा होगा। देखिए एक पर्टिकुलर ग्राफ के बारे में बात करते हैं यहाँ पर, यस, एक क्रिकेट मैच के बारे में बात करूँ यहाँ पर, तो क्रिकेट मैच के अंदर आपने इस टाइप के ग्राफ देखे होंगे, यस, कहाँ देखे, जस्ट अभी मैंने आपको समझाया था कि एक पर्टिकुलर ओवर के बारे में बात करूं या फिर मैं बात करूं पूरे मैच के अंदर आपके पास एक ओवर इंटरवल के बारे में बात करें तो वहां पर आपने इस तरह के ग्राफ को देखा होगा। यस, ये आपको क्या शो करता है कि किसी की भी एक पर्टिकुलर ओवर के अंदर कितने रन बने।
तो बेसिकली बात करें ये कंपैरिजन कर रहा है, यस, किसी first over, second over, third over के बीच में कंपैरिजन कर रहा है कि किस ओवर के अंदर सबसे ज्यादा रन बने हैं, किस ओवर के अंदर सबसे कम रन बने हैं। यस, तो बेसिकली बार ग्राफ का जो यूज है किसी भी चीज को कंपैरिजन करने के लिए दिखाया जाता है। जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर आपके पास दो टीम का बीच में मैच हो रहा है, दोनों टीम के अलग अलग ओवर्स के अंदर अलग अलग रन बने हैं। अब यहाँ पर यदि आप यदि समझना चाहें तो उनको समझने के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्टी होती है। यस, यदि मैं आपको पूरी आपको लिस्ट ला के दे दूं यहाँ पर वन से लगाकर फिफ्टी ओवर के बीच में, तो आपको उसको अंडरस्टैंडिंग करने में थोड़ी डिफिकल्टी होती है। उसकी जगह आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस तरह के जो ग्राफ है, यदि मैं इसको यही चीजें ग्राफ के अंदर रिप्रेजेंट करके दिखाता, इस बार ग्राफ के अंदर रिप्रेजेंट करके दिखाता, तो आपके लिए क्या होती है, बहुत ज्यादा ईजी होती है। तो बेसिकली बात करें ग्राफ कहाँ पे यूज होता है, बार ग्राफ कहाँ पे यूज होता है, आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा। इसके साथ साथ बार ग्राफ को कैसे बनाया जाता है उसको जरा समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए बार ग्राफ जो तरीका बनाने का होता है वो बेसिकली आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, वर्टिकली भी बना सकते हैं और हॉरिजॉन्टल दोनों तरीके से बना सकते हैं। यस, और इसके साथ साथ आपके पास यहाँ पर बहुत सारे पैरेलल ग्राफ भी बना सकते हैं। यस, देखिए बार ग्राफ बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, रेक्टेंगल शेप्स के अंदर आपको यहाँ पर कुछ बार बनानी पड़ती है। ये बार आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट करती है कि इस पर्टिकुलर ओवर के अंदर या फिर पर्टिकुलर चीज के अंदर आपके पास कितना स्कोर गेन किया है वो आपको बताता है। जस्ट लाइक मैं आपको यहाँ पर छोटा सा एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊं यहाँ पर, तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लिस्ट के अंदर मैं बात करूँ यहाँ पर तो आपके पास 35, यस जरा देखेंगे यहाँ पर तो आपको क्लियरली अंडरस्टैंड हो जाएगा कि फर्स्ट लिस्ट के अंदर आपके पास कितना 35 जो सॉरी 25 है, ओके 25 आपके पास क्या बन रहा है यहाँ पर रन बन रहा है या फिर 25 स्कोर बन रहा है। यदि मैं बात करूँ सेकंड के अंदर, यदि आप सेकंड को एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पर कितना है 30 है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पर थर्ड के अंदर, तो थर्ड के अंदर आप क्या बात करेंगे यहाँ पर कितना है 45 के अराउंड है। क्लियर। तो बेसिकली बात करें तो बार ग्राफ आपको किसी भी चीज को इजी तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए, प्लस इसके साथ साथ किसी भी दो चीजों के बीच में कंपैरिजन करने के लिए, यस दो से ज्यादा भी हो सकती है वैसे, कंपैरिजन करने के लिए यूज किया जाता है। आई थिंक क्लियर समझ आ रहा होगा किस तरह से हम बार ग्राफ का यूज करते हैं। बढ़ते हैं हमारे अगले यहाँ पर कम अगले ग्राफ के ऊपर। देखिए अगला ग्राफ कौन सा है यहाँ पर बात करें तो अगला है पाई ग्राफ, यस, या फिर पाई चार्ट भी बोलते हैं, सर्कल ग्राफ भी बोलते हैं। इसका जो यूज है ये भी आपके पास क्या होता है, कंपैरिजन करने के लिए यूज किया जाता है। देखिए इसका जो आपके पास बनाने का जो तरीका होता है वो आपके पास क्या होता है, सर्कुलर शेप में होता है। यस, किसी भी चीज को आप यदि आप सर्कल के अंदर रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, पाई चार्ट का यूज करते हैं। अब ये क्या बताता है जरा बात करें तो ये किसी भी चीज का एक पर्टिकुलर पोर्शन को, मतलब एक बात करें यहाँ पर एक आपके पास एंगल को, या फिर मैं बात करूं सिंपल सा उसका कितना परसेंटेज है उसके अंदर, ये आपको बताता है। बेसिकली बात करें ये चीज जो होती है आपके पास पाई चार्ट जो होता है वो आपके पास क्या होता है, एक total number of data. Yes, जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर आपके पास क्रिकेट मैच के अंदर जो टोटल स्कोर होता है उस टोटल स्कोर के अंदर एक पर्टिकुलर ओवर के अंदर आपके पास कितने परसेंट आपने गेन किया है, या फिर मैं बात करूं कितने रेशियो गेन किया है, ये चीज आपको यहाँ पे शो करता है। तो बेसिकली बात करें पाई चार्ट को किस तरह से दिखाया जाता है, पाई चार्ट को सर्कल के अंदर दिखाया जाता है। प्लस यहाँ पर ये क्या करता है, किसी भी चीज की, यस, किसी भी चीज की टोटल के साथ उसका कितना रेशियो है या फिर वो टोटल के अंदर उसका कितना परसेंटेज है, ये उसको शो करता है। जस्ट लाइक मैं इसको थोड़ा और समझाऊं यहाँ पर, तो यहाँ पे जो आपको यहाँ पे दे रखा है, किसी आपके पास डे टू डे लाइफ की न्यूज के यहाँ पे बारे में बताया गया है कि वो यहाँ पर कितना स्पोर्ट्स करता है, कितने देर तक न्यूज देखता है, या कितने टाइम तक एंटरटेनमेंट करता है, कितने टाइम तक इंफॉर्मेशन चीजें यूज करता है, वो सारी चीजें बताई गई है। तो यहाँ पर पाई चार्ट के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, उस चीज के रेशियो के बारे में या फिर उस चीज के परसेंटेज के बारे में आप इजी तरीके से समझ सकते हैं। जस्ट लाइक मैं आपको यहाँ पे बात करूं कि यदि आपके पास एक पर्टिकुलर मैन है जो यहाँ पर क्या कर रहा है, फिफ्टीन परसेंट, 15% अपने जो डे का जो टाइमिंग है, यस 15% जो 24 आवर्स है, उस 24 आवर्स के अंदर 15% वो क्या करता है, न्यूज़पेपर पढ़ता है। यस 15% टाइम के अंदर क्या करता है, वो न्यूज़पेपर पढ़ता है। तो उसके अंदर न्यूज़पेपर को जो शो करने का जो तरीका है वो कुछ इस तरह से है, यस जैसा आप देख रहे हैं। या फिर मैं बात करूं अपने जो डे का है यहाँ पर, यस अपने डे का 25% जो पार्ट है वो क्या करता है, स्पोर्ट्स खेलने के लिए यहाँ पर टाइम देता है। तो बेसिकली बात करें ये आपके पास ये इस तरह से शो करता है, क्लियर। तो पाई चार्ट को शो करने का जो तरीका होता है वो आपके पास क्या होता है, यहाँ पर बात करें तो आपके पास यहाँ पर सर्कुलर होता है, क्लियर। बढ़े आगे यहाँ पर तो देखिए अगला जो हमारा मेथड्स है जरा उसकी बात करें तो अगला है आपके पास histogram. देखिए हिस्टोग्राम्स और बार ग्राफ के अंदर बेसिक्स नॉर्मल सा डिफरेंस है यहाँ पर। देखिए हिस्टोग्राम्स के अंदर आपके यहाँ पर क्या होता है, जो आपके पास जो ग्राफ होता है वो एक इंटरवल के अंदर वर्क करता है, जबकि बार ग्राफ जो आपके पास होता है वो आपके पास एक पर्टिकुलर वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है। जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर कि आपके पास 10 ओवर के अंदर 20 रन बनते हैं, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर एक छोटी सी बात करें यहाँ पर, देखिए फर्स्ट ओवर के अंदर बात करूं यहाँ पर 20 रन बन रहे हैं, सेकंड ओवर के अंदर मैं बात करूं 25 ओवर रन बन रहे हैं, थर्ड ओवर के अंदर बात करें तो आपके पास 35 रन बन रहे हैं। तो ये आपके पास क्या कर रहा है, एक पर्टिकुलर आपके पास स्कोर के बारे में बात कर रहा है। Yes, over versus run, over versus run, over versus run. यदि यही चीज आपके पास एक इंटरवल की होती, इंटरवल का मतलब जरा बात करें यहाँ पर, जस्ट लाइक मैं बोलता यहाँ पर 0 से लेके 10 ओवर तक, यस 0 से लेके 10 ओवर तक के बीच में, 10 से लेके 20 ओवर तक के बीच में, या फिर मैं बात करूँ 20 से लेके 30 ओवर के बीच में, कुछ इस तरह से रन बनता है। जैसे 5 पर लिख दिया मैंने यहाँ पर, 10 लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया 20 रन लिख दिया। तो ये आपके पास क्या कर रहा है, एक इंटरवल के अंदर शो कर रहा है। यहाँ पे बात करें तो ये आपके पास क्या कर रहा है, एक पर्टिकुलर ओवर के ऊपर बात की जा रही है। तो बेसिकली बात की जाए तो बेसिकली बात की जाए तो ये आपके पास क्या करता है, एक ओवर के अंदर वर्क करता है। जबकि आपके पास जो बार ग्राफ था, यस जो बार ग्राफ था वो आपके पास क्या करता है, एक फिक्स वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है, क्लियर। और ये आपके पास जो histogram होता है वो ओवर के ऊपर डिपेंड करता है। जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर एक इंटरवल के अंदर डिपेंड करता है। जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर जैसे 15 से 20 लिखा है, फिर लिखा है 20 से 25, 25 से लिखा के आपके पास 30, 30 से 35, 35 से लेके 40।
तो आपके पास क्या हो रहा है, एक आपके पास क्या है, एक इंटरवल है। यस, यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, एक इंटरवल के अंदर मिल रहा है। उस पर्टिकुलर इंटरवल के अंदर आपके पास कितना स्कोर आपने गेन किया है या फिर कितने आपके पास यहाँ पर डाटाज है उसको रिप्रेजेंट करता है। तो histogram बेसिकली क्या कर रहा है आपके पास यहाँ पर, आपके पास एक इंटरवल के अंदर वर्क करता है। जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए, histogram is the bar graph that show data in interval. Yes, ये किसके अंदर, इंटरवल के अंदर वर्क करता है। अच्छा देखिए, मैं आपको यहाँ पर फिर से देखिए बार ग्राफ की तरफ ले चलता हूँ। यहाँ पर बार ग्राफ के अंदर हमने देखा था, यहाँ पर देखिए बार ग्राफ के अंदर आपके पास क्या कर रहा था, यहाँ पर आपके पास एक फिक्स वैल्यू पे काम कर रहा था। जस्ट लाइक देखिए यहाँ पर first, then second, then third, यहाँ पर आपको कोई भी एक इंटरवल नहीं दिया गया था। यस, एक फिक्स के बारे में बताया गया था कि यहाँ पर आपके पास फर्स्ट ओवर के अंदर इतना रन है, सेकंड ओवर के अंदर इतना रन है, थर्ड ओवर के अंदर इतने रन है। यस, यहाँ पर एक पर्टिकुलर आपके पास बात करें एक फिक्स वैल्यू के ऊपर बात की गई थी, ना कि आपके पास यहाँ पर एक इंटरवल के अंदर बात की गई। क्लियर? तो बेसिकली बात करें आपके पास बार ग्राफ के बारे में, तो बार ग्राफ जो है आपके पास सिंपल सा मैं बात करूं यहाँ पर आपके पास एक पर्टिकुलर फिक्स वैल्यू के ऊपर वर्क करता है, या फिर बात करूं एक फिक्स ओवर के अंदर वर्क करता है। लेकिन यदि मैं बात करूं यहाँ पर आपके पास histogram के अंदर, तो histogram आपके पास क्या करता है, एक ग्रुप ऑफ डाटा। यस, यहाँ पे क्या करता है, ग्रुप ऑफ डाटा, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर एक इंटरवल के अंदर बात करता है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर? ओके, बढ़े आगे यहाँ पर, तो अगले टाइप के ऊपर बढ़ते हैं। अगला टाइप है हमारे पास लाइन ग्राफ। यस, देखिए लाइन ग्राफ के बारे में बात की जाए यहाँ पर, तो देखिए किसी भी कलेक्शन ऑफ डाटा के अंदर, यस, किसी भी कलेक्शन ऑफ डाटा को यदि आप यहाँ पर एक लाइन के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, यस, जस्ट लाइक मैं बात करूं जैसे आपके पास यहाँ पर 10 AM के अंदर यदि आप यहाँ पर इतना वर्क करते हैं या फिर इतनी कैलोरी बर्न करते हैं, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर देखिए 11 AM के अंदर आपके पास इतनी कैलोरी, कैलोरी बर्न कर रहे हैं, या फिर मैं बात करूं 12 के अंदर यहाँ पर इतनी कैलोरी बर्न कर रहे हैं। तो बेसिकली बात करें यहाँ पर क्या कर रहा है, एक फिक्स वैल्यू के ऊपर एक फिक्स डाटा आपको मिलता है। उस फिक्स डाटा को आप बार ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट नहीं करके आप उसे क्या कर सकते हैं, लाइन ग्राफ के रूप में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। लाइन ग्राफ में क्या होता है, जस्ट बात करूं यहाँ पर, तो आपके पास एक फिक्स वैल्यू के ऊपर एक फिक्स डाटा होता है, फिक्स वैल्यू के ऊपर फिक्स डाटा होता है। उन सारे डाटा को, यस, उन सारे डाटा को जब आप यहाँ पे ज्वाइन करते हैं तो ज्वाइन करने पे आपके पास यहाँ पर एक लाइन रिप्रेजेंट होती है। यस, यहाँ पे क्या होती है, एक लाइन शो होती है। ये लाइन आपको बताती है कि आपके पास क्या है, लाइन ग्राफ है, या फिर ये लाइन आपको सारी इंफॉर्मेशन बताती है। यस, तो लाइन ग्राफ क्या होता है आपके पास, बेसिकली बात करें यदि आपके पास कलेक्शन ऑफ डाटा है, उस कलेक्शन ऑफ डाटा को यदि आप लीनियर रूप से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो आपके पास क्या होगा, यहाँ पर लाइन ग्राफ होगा। आई थिंक ले समझ में आ चुका होगा किस तरह से करना। तो बेसिकली बात करें, यहाँ पर बात करें तो आपके पास बहुत सारे डाटास को यहाँ पर शो करने का जो तरीका होता है, मतलब बात करें ग्राफ के अंदर शो करने का तरीका होता है, वो बहुत सारे टाइप होते हैं। जिसके अंदर सबसे पहले हमने बार ग्राफ के बारे में समझा था। बार ग्राफ क्या कर रहा था, रेक्टेंगल टाइप के अंदर शेप के अंदर शो कर रहा था आपके पास डाटा को। यस, सेकंड बात करें यहाँ पर तो आपके पास था पाई चार्ट। पाई चार्ट क्या कर रहा था, आपके पास जो भी डाटाज है उनको क्या कर रहा था, सर्कल के अंदर रिप्रेजेंट कर रहा था। उनके एक जो आपके पास होल वैल्यू से आपके पास उसका कितना परसेंटेज है उसके बारे में आपको यहाँ पर क्या कर रहा था, शो कर रहा था। क्लियर। और बात करें यहाँ पर हमारे पास histogram के अंदर, तो histogram हमारे पास क्या करता है, एक पर्टिकुलर इंटरवल के अंदर वर्क करता है। यस, एक इंटरवल के अंदर आपको बार ग्राफ के अंदर रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है वो क्या होता है, हिस्टोग्राम्स होता है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर, तो नेक्स्ट आपके पास लाइन ग्राफ है और लाइन ग्राफ क्या करता है, आपके पास एक पर्टिकुलर वैल्यू पर एक पर्टिकुलर डाटा जो है उसको ज्वाइन करने के बाद एक लाइन रिप्रेजेंट करना, यस, एक लाइन के अंदर रिप्रेजेंट करना आपके पास क्या कहलाता है, लाइन ग्राफ कहलाता है। I think clear समझ में आ चुका होगा टाइप्स ऑफ यहाँ पे बात करें ग्राफ के बारे में। क्लियर। तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर इन ग्राफ के ऊपर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे, प्लस इसके साथ साथ इसके आगे जितने भी हमारे पास अच्छे अच्छे टॉपिक्स हैं उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। क्लियर। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.